हेलो दोस्तों वेल्कम बैक टो और चैनल टेक यूनिक दोस्तों आज की इस वीडियो में बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने प्ले स्टोर के सर्च हिस्ट्री को डिलीट कर सकते हैं पर्मनेंटली डिलीट कर पाएंगे इस सेटिंग के द्वारा और ये कोई थर्ड पार्ट के से डिलीट कर पाएंगे आज इस वीडियो में आप जानेंगे बहुत ही आसान तरीका होने वाला है तो बिना लेट किये चलिए वीडियो शुरू करते हैं तो सिंप्ली आपको अपना प्ले स्टोर ओपें कर लेना है तो आपको साइड में जो आपका आइकन दिखाई दे सब्सक्राइब तो दोस्तों आपए जो सेटिंग वाला और ओप्सन है सिंप्लीज पर क्लिक कर लेना है और यहां पर देखे आपको कई सारी सेटिंग मिल जाती है जर्नल नेटवर्क प्रिफश्रांस ऑथंटिकेशन फैमिली अब आउट वाउट तो दोस्तों आपे जर्न Lambgroup सेटिंग पर सिंयल क्लिक कर देना है और यहां पर देखेऊएंग डिवाइस पहला समय सिंपक्लिश पर क्लिक कर देना है लोदिंग चल रही है तो घाया कुछ सब्सें दिखें आपको कई सारे सारियव सन मिल जाते हैं और नीचे आपको history का option दिखाई दे रहा है आप एक clear device search history यहाँ से आप अपने device में जो आपने google play store पर search किया है उसकी history आप delete कर सकते हैं जो भी text वहाँ पर दिखाई दे रहे हैं simply वहाँ से remove हो जाएंगे तुरंत और यहाँ पर clear watch list अगर आपने watch list create करी है तो यहाँ से आप watch list अपने clear कर सकते हैं और देखिए यहाँ पर कई सारे option दिखाई दे रहा है तो simply मुझे history delete करनी है तो simply यहाँ पर clear device search history पर click कर देंगे और यहाँ पर देखे cancel अगर करना चाते हैं तो cancel कर सकते हैं अगर आप हमेशा के लिए clear करना चाते हैं simply यहाँ पर clear history पर क्लिक कर दिने दें तो देखें हैं दिखाई दे रहा है तो आपको नए है तो मिल जपी झाल